प्रिये व्यूवर्स ये संस्कृतिया ये एस यूट्यूब चैनल का पीटी थेंक आंड सॉल्ट प्रोग्राम है इस प्रोग्राम के इंतरगर्थ प्रती एक दिन यूपी असी और स्टेट पीसे से समवंदेद पांच प्रशन व्याक्या सही तुत्तर के साथ दिये जाएंग हाल के दिनों में प्रोजेक्ट कुई पर चर्चा में रहा है इसके संदर में निर्मलिखित कथन दिये गए हैं बताइए कि कौन सा कथन सही है यह प्रोजेक्ट अमेजन कंपनी द्वारा प्रस्तावित है तथा इसका उद्देश्य उन शेत्रों में ब्रॉडबेंड इंट इंटरनेट सेवाओं से वन्चित हैं केवल एक केवल दो एक और दो दोनों ना तो एक ना ही दो सही उत्तर क्या होगा उप्शन सी प्रोजेक्ट कोई पर अमेजन कंपनी द्वारा प्रस्तावेत एक मेहत्व कांशी योजना है इसके तहर साथ हदार से अधिक क्रतिम संचार उग्रह प्रत्वी की निशली कक्षा में प्रक्षेपित किये जाएंगे इसका उद्देश है विश्व के उन छेत्रों में ब्रॉडबेंड इंटरनेट सेवाएं प्रदान कराना है जो अब तक हाई स्पीड इंटरनेट सेवाओं से वंचित हैं हाला कि इस प्रोजेक के लॉण्च होने का निश्य समय अभी निर्धारित नहीं किया गया है इस प्रकार कतन एक और दो दोनों सही है अताव विकल्प सीज का सही उत्तर होगा दूसरे प्रशिक को देखिए क्या है हाल ही में फेज डाउन तथा फेज आउट का मुद्दा चर्चा में रहा है बताइए कि ये किस से संबंदित है 15 वर्ष से पुराने मोटर बाहनों के उप्योग पर प्रतिवंद सावजनेक उध्यमों का चरणवद विनिवेश COP26 में कोईले के उप्योग पर प्रतिवंद वायू प्रदूशर को कम करने के लिए औध्योगे किकाईयों पर प्रतिवंद Option C इसका सही उत्तर होगा COP26 संबेलन में देशों की उजा आवशक्ताओं की पूर्टी के लिए कोईले पर निर्वर्टा कम करने तता कोईले के उत्तपादन पर दीजारी सबसीडी के मुद्दे पर भागीदारों के बीच मदवेद देखा गया है कोईले के अत्यदिक उप्योग के कारण परयवरण पर इसका गंभी दुश प्रवाव पड़ा है इसी संदर में कई विक्सित देशों ने कोईले के उप्योग को चरण वर्ट तरीके से समाप्त करने की बात कही है वहीं भारत समेत अनेग विकाशिल देशों ने कोईले के उप्योग को चरण वर्ट तरीके से कम करने का पक्ष भी लिया है वर्तमान में भारत अपनी उज्या आवश्यक्ताओं का एक बड़ा हिस्ता कोईले से ही प्राप्त करता है ऐसे में भारत कोईले के उपयोग को तुरं समाप्त करने के पक्ष में नहीं है और इसलिए कथन C इसका सही उत्तर होगा तीसरे प्रेशन के और बढ़िये पिछले कुस समय से देश में मोटर वाहनों के उत्तपादन में लगातार कमी देखी जा रही है इसके लिए निन्म लिखित में से कौन सा कारक मुख्य रूप से उत्तरदाई है ध्यान से पड़े ओप्शन को इस पात की आपूर्ती में कमी अर्द चालकों की आपूर्ती में कमी विध्यत आपूर्ती में कमी या पेच्रोले मुत्पादों की कीमतों में व्रद्धी ओप्शन 20 का सही उत्तर होगा व्याख्य को देखे क्या है वर्तमान में भारत सही पूरे विश्व में मोटर वाहन उद्योग मंदी का सामना कर रहा है वाहनों के निर्मार में प्रयोगत होने वाले अर्द चालकों के उत्पादन एवं आपूर्ती में कमी इसके लिए प्रमुक रूप से उत्तरदाई है वाहनों में अर्द चालकों का प्रयोग अर्द चालकों के आपूर्ती में कमी के कारण भारत में कुछ वाहन उत्पादन एकायों को बंद करना पड़ा है और इसलिए विकल्प बी इसका सही उत्तर है चौथे प्रश्र को देखे क्या है सुपेश पोर्टल के संदर में सही कथन का चयन कीजे यह सर्वोच न्याले की कारणाली को त्वरित और दक्ष बनाएगा यह और्टिफिशल इंटेलिजेंस तक्नीक पर आधारित है केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनो, ना तो एक, ना ही दो सही उत्तर क्या होगा ओप्शन C सर्वोच न्याले ने अपनी कारणाली को त्वरित और दक्ष बनाने के दोहरे उद्देश के साथ तक्नीकी नवाचार को आगी बढ़ाया है सुपेस सुप्रीम कोर्ट पोर्टल फॉर असिस्टेन इन कोर्ट एफिशेंसी पोचर अर्टिफिशल इंटेलिजेंस तक्नीक पर आधारित है यह किसी मामले से संबंधित विविन प्रासांगे कानूनों एवं तत्यों को समन्वित रूप से नयाधीशों के समक्ष प्रस्तुत करता है यह नयाधीशों द्वारा त्वरित रूप से और अधिक दक्षता से निर्ने लेने में साहिता प्रदान करेगा और इसलिए कथन एक और दो दोनों सही है तब विकल्प सी इसका सही उत्तर होगा जल्दी से अपनी स्क्रीन पे पाँच में प्रश्न को देखे निर्मलेकित कत्मों पर विचार करिये और बताइए कि कौन सा कत्थन सही नहीं है राजश्रेक रसी विकास योजना रफ्तार के तहट दो स्टार्ट अप योजना आंकुरन तथा प्रस्फुटन की शुरुवात की गई है अंकुरन के तहट विध्यार्तियों, किसानों तथा युवाओं में नवाचारों को बढ़ावा देने हैं तू प्रसेक्षन तथा प्रोस्ताहन राशी देने का प्रावधान है केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों ना तो एक ना ही दो सही उत्तर क्या होगा, जल्दी से सोचिए औप्शन डी राश्ट्रे क्रशी विकास योजना, क्रशी और संबध्ध छेत्रों के कायकल्प के लिए लावकारी दस्टी कोड का उद्देश क्रशी एवं संबध्ध शेत्रों में बुनियादी धाचे को मजबूत बनाना है ताकि वित्य साहिता की सुभधा एवं विवसाय, इंक्यूवेटर प्रणाली को पोशित कर क्रशी एवं क्रशी विवसाय को बढ़ावा दिया जा सके इसके तहट दो उप्योजना अंकुरन तथा प्रस्फुटन की शुरुवात की गई है आंकुरन योजना नवाचारी किसान, विध्यार्ती, युवा इस कारिक्रम के लिए आवेदन कर सकते हैं चैनित आवेदकों को दो महीने के लिए प्रस्टिक्षन एवं कोचिंग दी जाएगी जिसके लिए 10,000 रुपे प्रती महा वजीफा दिया जाएगा प्रस्टिक्षन को सफलता पूर्वक पूरा करने तथा प्रोटोटाइप विक्सित करने के पस्चाथ परियोजना लागत का 90 प्रतिशत तक अनुदान के रूप में दिया जाएगा प्रस्टिक्षन क्या-क्या है? देखें इसके अंतगत नियुनतम व्यभारेक उत्पात के साथ कोई भी स्टार्टप कारिकरम के लिए आवेदन कर सकता है उत्पात, प्रयोगशाला परिक्षन तथा प्रमाड़ी करन पर कारिकरने हितू दो महीने के लिए इनक्यूवेशन की सुविधा प्रदान की जाएगी इनक्यूवेशन चरण के सफल समापन के पस्षाथ परियोजना लागत का 85 प्रतिशत तक अनुदान के रूप में दिया जाएगा इस प्रकार कतने एक और दोस सही है इसलिए विकल्प D इसका सही उतर होगा